इस वीडियो लेक्चर में हमें देखना है PLASMA PROTEIN BINDING। तो बेसिक के लिए मैंने एक अलग सा वीडियो बनाया है जो कि एनिमेटेड वीडियो है, वो आप देख सकते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ओके, तो फिलहाल के लिए हम ये जानते हैं कि PLASMA PROTEIN BINDING होती क्या है। ओके, तो क्या होता है, अगर हमने कोई भी ड्रग ले लिया तो उसका पहले तो एब्जॉर्ब होगा, बराबर। अगर एब्जॉर्ब होने के बाद उसका डिस्ट्रीब्यूशन होता है, बराबर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सपोज हमारा ड्रग है, ओके, ये हमारा ड्रग है, ओके। तो ये क्या होगा, ब्लड में आने के बाद या तो प्लाज्मा प्रोटीन्स जो है, जो प्लाज्मा प्रोटीन्स है उनके साथ वो इंटरेक्ट करेगा, ओके, या फिर वो मेम्ब्रेन को क्रॉस करके सीधा वो टिश्यू प्रोटीन के साथ भी इंटरेक्ट कर सकता है। ओके, एक बार ब्लड में आ गया तो वो प्लाज्मा प्रोटीन्स के साथ, हीमोग्लोबिन के साथ इंटरेक्ट कर सकता है। अब ये जो बाइंडिंग होती है वो आइदर रिवर्सिबल हो सकती है, राइट, वो बाइंडिंग जो है आइदर रिवर्सिबल हो सकती है और इरिवर्सिबल भी हो सकती है। अगर वो बाइंडिंग रिवर्सिबल होगी, अगर वो बाइंडिंग रिवर्सिबल होगी तो उसमें वीक केमिकल बॉन्डिंग होती है, यानी कि उसमें hydrogen bonding, hydrophobic bonding, van der Waals force involve हो सकता है। अगर वो बाइंडिंग इरिवर्सिबल हो तो उसमें कोवैलेंट बॉन्डिंग प्रेजेंट रहती है। ओके, मतलब कोवैलेंट बॉन्डिंग रहेगी तो वो कैसा हो गया, नॉट रिवर्सिबल, यानी वो टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस कर सकता है। ओके, तो ये एक डिफरेंस है। अभी इसके बाद हम देखेंगे कि एक्चुअल में बाउंड ड्रग और नॉन बाउंडेड ड्रग में क्या डिफरेंस रहता है। ओके, मतलब अगर कोई भी ड्रग अगर अल्ब्यूमिन को बाइंड करता है, राइट, तो वो कॉम्प्लेक्स बनाता है, तो उसकी वजह से क्या होता है, उसकी साइज ज़्यादा बढ़ जाती है, राइट, तो उसकी वजह से वो ड्रग कोई भी मेम्ब्रेन क्रॉस नहीं कर पाता, राइट। तो उसमें और अनबाउंडेड ड्रग में क्या डिफरेंस होता है, तो उसके लिए ये टेबल देख लीजिए। जो बाउंडेड ड्रग रहेगा वो कैसे रहेगा, इनएक्टिव रहेगा, मतलब वो एक्शन देगा क्या, नहीं, नो एक्शन देगा। ओके, मतलब कोई भी एक्शन वो नहीं दे पाएगा। लेकिन जो अनबाउंडेड ड्रग है वो एक्टिव ड्रग उसको कहते हैं, जो कि हमें एक्शन देने वाला है। ओके, अभी देखो ये अभी जो कंसेप्ट होगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस पर याद ज़्यादा मतलब फोकस कर, कर देना। ओके, क्योंकि gpat में niper में क्वेश्चन पूछा है, पूछा है मतलब। अभी देखो जो ड्रग बाउंड रहेगा यानी वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेगा प्रोटीन के साथ, तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा क्या, नहीं होगा, तो इसकी वजह से उसका वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन भी कम होगा। ओके, अगर वो उसका डिस्ट्रीब्यूशन ही नहीं होगा तो क्लियरेंस होगा क्या, नहीं होगा, तो उसका क्लियरेंस भी लेस रहेगा। ओके, यानी उसका मेटाबॉलिज्म भी कम रहेगा, ये थोड़ा याद रखना आप। ओके, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इसकी वीडी जो है वो कैसी है, लो वीडी है। ओके, इसकी वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है उसका, बहुत ही कम है। Okay, and in second case यहाँ पर जो कि अनबाउंडेड ड्रग है, जो कि एक्टिव ड्रग है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, उसका वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा, हाई होगा, यानी कि उसका क्लियरेंस भी ज़्यादा होगा, यानी उसका मेटाबॉलिज्म क्या होगा, हाई होगा। ओके, अभी यहाँ पर एक क्लिनिकल इंपॉर्टेंस देखते हैं PLASMA PROTEIN BINDING की। ओके, तो यहाँ पर आप याद रखिए drugs with high protein plasma protein binding, अब उनके साथ क्या होता है देखो, या तो वो ड्रग कैसे रहेंगे, लॉन्ग एक्टिंग ड्रग रहेंगे। क्या रहेंगे, लॉन्ग एक्टिंग ड्रग। उनका वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कम होगा या ज़्यादा होगा, ऑफकोर्स उनका वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन कम रहेगा, राइट। अभी देखो वो क्या करेंगे, पहले तो वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेंगे। किसके साथ कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेंगे, वो प्रोटीन के साथ, मतलब उनकी साइज क्या होगी, ज़्यादा बड़ी होगी, तो इसकी वजह से वो ड्रग्स डायलिसिस में इफेक्टिव नहीं होते। ओके, अब ये डायलिसिस में क्यों इफेक्टिव नहीं होंगे, क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स फॉर्म कर रहे हैं और कॉम्प्लेक्स फॉर्म करने की वजह से उनकी जो साइज है वो ज़्यादा बड़ी हो गई है, राइट। साइज क्या हो गई है उनकी, इंक्रीज हो गई है। ओके, इसकी वजह से वो डायलिसिस में इफेक्टिव नहीं होंगे, ये याद रखना आप, इंपॉर्टेंट है। ओके, अभी नेक्स्ट आगे का देखिए, अभी यहाँ पर ये डिफरेंस क्या है। Okay, plasma protein drug binding और टिश्यू ड्रग बाइंडिंग, जैसे कि हमने पीछ-, अभी हमने यहाँ ऊपर देखा था कि यहाँ पर कैसा मतलब हमारा ड्रग या तो PLASMA PROTEIN के साथ बाइंड करेगा, यानी कि PLASMA PROTEIN मतलब अल्ब्यूमिन, ग्लोबुलिन वगैरह, ओके, और टिश्यू प्रोटीन के साथ वो बाइंड करेगा, तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है, ओके, तो ये देख लेते हैं अभी तो डिफरेंस। अ, सबसे पहले क्या डिफरेंस रहता है, जो PLASMA PROTEIN BINDING रहती है ना वो वीक बाइंडिंग रहती है, मतलब वो रिवर्सिबल होगी, तो उससे क्या होगा, वो टॉक्सिसिटी देंगे या नहीं देंगे, no toxicity, right. But in case of tissue drug binding उसमें जो, अ, बाइंडिंग रहेगी वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहती है, यानी कि उसमें कोवेलेंट बाइंडिंग प्रेजेंट रहती है जो कि इरिवर्सिबल है, राइट। अभी वो ड्रग मतलब क्या करे-, रहेगा, इरिवर्सिबल बाइंडिंग है, वो लॉन्ग एक्ट करेगा, उसकी वजह से वो क्या करेगा, ज़्यादा हाईली टॉक्सिसिटी देगा। ओके, अभी कुछ पॉइंट्स है वो आप, अ, ज़्यादा, ज़्यादा मतलब, अ, इंपॉर्टेंट है, जैसे कि अगर दो ड्रग रहेंगे उनकी, अ, मतलब उनकी जो PLASMA PROTEIN BINDING कैपेसिटी है वो ज़्यादा है, बराबर, तो वो क्या करेंगे, एक ड्रग दूसरे को डिस्प्लेस करेगा, ओके, तो उसके वजह से टॉक्सिसिटी भी बढ़ सकती है। ओके, तो ये रहा हमारा एक शॉर्ट वीडियो था PLASMA PROTEIN BINDING के ऊपर। अगर आपको अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे बाकी के वीडियोज़ है वो भी आप देख सकते हैं। Thank you.